हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel real one Madhu vlogger में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे उन फूड्स के बारे में जो आपकी बॉडी को winter में गर्म रखेंगे और साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाने में सहयोग करेंगे। और साथ ही ये चीज़ें आपकी brain, heart, bones, nails, hair सभी को फ़ायदा पहुंचाती हैं और आपकी इम्यूनिटी पावर को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देती हैं। तो ये सब चीज़ें हम लोगों को अपने खाने में ज़रूर खानी चाहिए, वो भी कब, जब सर्दी का मौसम चल रहा हो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे लिए न्यू फ्रेंड्स हों तो वो मेरे चैनल को ज्वाइन कर लें, बेल आइकन के साथ ज्वाइन करें जिससे आने वाली मेरी वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो उसमें सबसे पहले है खजूर। खजूर की तासीर गर्म होती है और उसे सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। इसमें vitamin A, B, B six, phosphorus, iron और फाइबर की बहुत अच्छी मात्रा होती है। और जो खजूर होता है वो हीमोग्लोबिन बढ़ाने में भी बहुत सहायता करता है। इससे ठंड में आराम मिलता है और ये बॉडी को गर्म रखता है। तो सर्दियों के मौसम में आपको खजूर ज़रूर खाना चाहिए। और दूसरे नंबर पर आता है गुड़। गुड़ भी सर्दी के असर को कम करता है। गुड़ की तासीर भी गर्म होती है और सर्दियों में नया गुड़ बनता है तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और सर्दियों में इसे ज़रूर खाना चाहिए। इसकी तासीर गर्म होती है, शरीर में गर्माहट होती है। गुड़ में भी प्रोटीन, विटामिन, आयरन, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन बी बारह बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। गुड़ से मेटाबॉलिज्म भी अच्छा रहता है, हमारा खाना भी अच्छे से पचता है। तो मोस्टली घरों में लोग खाते भी हैं गुड़ सर्दी में, तो जो लोग नहीं खाते हैं उन्हें भी खाना चाहिए। तीसरे नंबर पर आता है तिल। सर्दियां आते ही तिल के लोग तिल के लड्डू बनाने लगते हैं, तिल की बहुत सी डिशेस बनाते हैं, क्योंकि ठंड में तिल खाना सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। ये एंटीबैक्टीरियल होता है और इसमें मिनरल्स पाए जाते हैं। तिल में प्रोटीन भी पाया जाता है, आयरन, विटामिन, कैल्शियम, फास्फोरस भी पाया जाता है। इससे शरीर में बहुत गर्मी आती है और ये, ये जॉइंट पेन को भी कम करता है, कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और मैग्नीशियम भी इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो इतने सारे फ़ायदे होते हैं, तो आपको तिल ज़रूर खाना चाहिए। और हमारा फोर्थ नंबर पर आता है शहद। शहद भी बहुत फ़ायदा करता है, हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है और ये भी गर्म होता है। सर्दियों में गुनगुने पानी में आप इसे पी सकते हैं। इससे त्वचा और बाल, ये त्वचा और बालों को भी अच्छा रखता है, गले की खराश को भी कम करता है, क्योंकि सर्दियों में अक्सर हम लोगों को गले में खराश हो जाती है। तो आप एक चम्मच शहद और एक चम्मच अदरक का रस मिला के इसको पियेंगे तो आपकी खराश भी सही रहेगी और ये बॉडी को भी गर्म रखता है और खांसी इससे ख़त्म हो जाती है, इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है। और अदरक में विटामिन सी, कॉपर, जिंक ये सब भी होता है, तो इसीलिए अदरक का रस और शहद मिला के अगर हम लोग पीते हैं तो खांसी में भी बहुत आराम होता है। और फाइव नंबर पर आती है तुलसी। तुलसी की भी तासीर गर्म होती है, तो सर्दियों में आपको तुलसी और अदरक डाल के चाय पीनी चाहिए, क्योंकि तुलसी में वायरस से लड़ने की क्षमता होती है और हमारी इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग करती है तुलसी। तो ज़्यादातर आप जब भी सर्दियों में चाय बनाएं तो तुलसी और अदरक डाल के ही चाय बनाएं, इससे खांसी में भी राहत होगी। और तीसरे नंबर पे आती है हमारी मूंगफली। मूंगफली में vitamin, protein, minerals, vitamin E और मैग्नीशियम होता है और भी बहुत सारे तत्व होते हैं फ़ायदे वाले। इसमें वो सभी गुण हैं जो बादाम में होते हैं और ये बहुत सस्ती भी होती है, भरपूर मात्रा में इसमें गुण इसमें बहुत सारे हैं और ये बैड कोलेस्ट्रॉल को हटाता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को आपकी बॉडी में लाता है। तो जो लोग बादाम नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं तो वो मूंगफली भी खा सकते हैं, बादाम के ही बराबर है इसके गुण। और सात नंबर पे आता है हमारा बादाम। बादाम शरीर को बहुत गर्म रखता है। तो ड्राई फ्रूट्स के जो गुण बहुत होते हैं, ड्राई फ्रूट्स में जो ड्राई फ्रूट्स में जो वसा होती है वो हम लोगों को नुकसान नहीं करती है। इसीलिए हम लोग को सर्दी के मौसम में बादाम से बने हुए घर में बादाम के लड्डू बना सकते हैं, आप आटे आटे में करके यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत फ़ायदा करता है, बॉडी को बहुत गर्म रखता है। इसमें फाइबर, विटामिन सी जैसे तत्व होते हैं। आप पानी में भिगो कर भी इसको खा सकते हैं और सुबह जैसे भिगो दिया आप शाम को खा लीजिए या रात में भिगो दिए तो सुबह खा सकते हैं। तो बादाम के भी बहुत फ़ायदे होते हैं। और भी ड्राई फ्रूट्स हैं जो बॉडी को बहुत गर्म रखते हैं, जैसे पिस्ता है, पिस्ता में आयरन, मैग्नीशियम, पोटेशियम होता है। अखरोट है, अखरोट हमारे दिमाग को भी हेल्दी रखता है। अंजीर है, अंजीर में भी बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो हमारे ब्लड शुगर को कंट्रोल करते हैं, हमारी पाचन तंत्र को अच्छा रखते हैं। तो इससे हम लोगों को ये पता चलता है कि हम जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो सर्दी में बहुत फ़ायदा करते हैं। तो आप सबको थोड़े थोड़े ड्राई फ्रूट्स खाने चाहिए ज़रूर सर्दी में। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Okay friends, bye bye.